हेलो फ्रेंड्स, आज है 23 सितंबर और आज के दिन के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs बनेंगे उसके बारे में हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। उससे पहले कल और परसों के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs रहे हैं, आइए हम लोग उसको रिवीजन के तौर पर देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस 17 सितंबर को मनाया गया तथा बेंगलुरु एफसी ने मुंबई एफसी को हराकर पहला डूरंड कप जीत लिया। बजरंग पुनिया ने 2022 के विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता हुआ है। यूनेस्को ने जलवायु कार्यकर्ता वेनेसा नाकाटे को सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया। देवेंद्र झाझड़िया ने world para athletics grand prix में रजत पदक जीत लिया है तथा स्कूलों में नो बैग डे की शुरुआत बिहार राज्य ने शुरू किया है। प्रणय आनंद बने भारत के छिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर तथा विश्व बांस दिवस 18 सितंबर को मनाया गया। पंजाब को मिला विश्व बैंक से 15 करोड़ का कर्ज तथा उड़ीसा करेगा आजीविका कार्य योजना के लिए दो सौ इकसठ करोड़ रुपए का निवेश। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दी आठ आईआईटी निदेशक की नियुक्ति तथा वनवेब के 36 उपग्रह पहुंचे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र तथा कारगिल अंतर्राष्ट्रीय मैराथन का उद्घाटन किया गया। तो, तो दोस्तों ये था 21 और 22 सितंबर के कुछ महत्वपूर्ण Current Affairs जिसको हम लोग रिवीजन के तौर पर देखें। तो आइए हम लोग आज का महत्वपूर्ण सेशन स्टार्ट करते हैं और लेते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया गया है? इसका सही होगा ऑप्शन नंबर बी, 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया गया। यह दिवस दुनिया भर में हर एक साल 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस सभी राष्ट्रों के सभी लोगों के बीच में शांति स्थापित करने के लिए एक प्रयास है, उनके उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इसकी स्थापना की अगर बात करें तो संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 1981 से शुरू की गई है। इस दिन को होता क्या, विशेष तौर पर न्यूयॉर्क शहर में संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय पर एक शांति घंटी बजाई जाती है। और 2022 की थीम कहें अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस की, तो जातिवाद खत्म करें, शांति का निर्माण करें। इसका थीम है, ध्यान रखिएगा, जातिवाद खत्म करें और शांति का निर्माण करें। दोस्तों बात आई है सितंबर में प्रमुख दिवस की, तो हम लोग और भी जितने भी अभी मने हुए हैं दिवस उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। देखिए 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया, 3 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय गिद्ध जागरूकता दिवस, 4 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 9 सितंबर को हिमालय दिवस, 10 सितंबर को आत्महत्या रोकथाम दिवस, 11 सितंबर को विनोबा भावे जयंती तथा राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया तथा 14 सितंबर को हिंदी दिवस, 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस तथा इंजीनियर दिवस तथा 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस तथा 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया। तो ये दोस्तों सितंबर के अभी तक जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं उसको हम लोग देखें। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिएगा। दो हज़ार ऑस्कर के लिए भारत की तरफ से किस फिल्म को चुना गया है? इसका सही होगा option number D, Chhello show. Chhello show film को किस लिए चुना गया है, ये क्या है, इसको हम लोग थोड़ा डिटेल में जानते हैं। देखिए दोस्तों, ये गुजराती फिल्म छेल्लो शो है। इसको पंचानवेवां अकादमी पुरस्कार अर्थात ऑस्कर के लिए भारत की तरफ से नामित किया गया है, चुना गया है। यह पंचानवेवां अकादमिक शो है, ध्यान रखिएगा। ये छेल्लो शो एक गुजराती फिल्म है। इस फिल्म का नाम अंग्रेजी में अगर बात कहें तो लास्ट फिल्म शो रखा गया। क्या है इस फिल्म का इंग्लिश में नाम? लास्ट फिल्म शो है, इतना ध्यान रखिएगा। इसके निर्देशक हैं पान नलिन। ये पान नलिन ये कई बार ऑस्कर अवार्ड जीत चुके व्यक्ति हैं। इनके द्वारा, इनके निर्देशन में यह बनी हुई फिल्म है। इस फिल्म में दोस्तों राजमौली की भी फिल्म आई थी आर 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 तथा एक और बहुत ही अच्छी फिल्म रही थी कश्मीर फाइल। इन दोनों फिल्मों को भी मात देकर ये आगे निकल गया है छेल्लो शो। इसको चुना गया है ऑस्कर अवार्ड के लिए। अगर 2021 की बात करें दोस्तों, 2021 में कौन सा चुना गया था, तो दो हज़ार इक्कीस में ऑस्कर के लिए तमिल फिल्म को चुना गया था। इसका नाम था कुझंगल। क्या था इसका 2021 का, ये भी ध्यान रखिएगा, 2021 का कुझंगल था जिसको भारत की तरफ से ऑस्कर के लिए नामित किया गया। तो दोस्तों ये था प्रमुख जानकारी की ऑस्कर से संबंधित भारत में इस बार कौन सा चुना गया मूवी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आईसीसी क्रिकेट खेल ने नियमों में किया बदलाव, क्या क्या बदलाव किए गए हैं प्रमुख तौर पर हम लोग इस पर विशेष तौर पर देखेंगे। देखिए दोस्तों, 20 सितंबर 2022 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट आईसीसी बोर्ड ने कुछ नियमों में बदलाव किया। इस समय इसके प्रमुख हैं सौरव गांगुली। इनके अगुवाई में कौन-कौन से नियमों को बदलाव किया गया इसको हम देखते हैं। इन्होंने कहा कि अब मांकड़ को अनुचित खेल नहीं माना जाएगा, बल्कि इसे रन आउट के रूप में माना जाएगा, इसको मान्यता दिया गया है। तथा दूसरा इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी गेंदबाज जो गेंद फेंकने जाते थे ज़्यादातर लार का प्रयोग करते थे, लार का प्रयोग करके गेंद को चमकाते थे। अब इस पर पूरी रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। अब वो खिलाड़ी गेंद को चमकाने के लिए लार का प्रयोग बिल्कुल नहीं करेंगे। इसके बाद उन्होंने प्रमुख बदलाव क्या लाया है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा दोस्तों। इन्होंने कहा है कि जो भी कैच आउट होते हैं खिलाड़ी, उसके बाद जो नए बल्लेबाज आएंगे वो स्ट्राइक पर जाएंगे, न कि दौड़ने वाला व्यक्ति जाएगा। जो भी व्यक्ति दौड़ के स्ट्राइक वगैरह वो नहीं जाएगा। जो व्यक्ति आउट हुआ है और उसके बदले में जो नया व्यक्ति खेलने के लिए आएगा वो स्ट्राइक के लिए खेलेगा। इसके बाद उन्होंने प्रमुख बदलाव लाया किया। उन्होंने कहा है कि जो भी नए बल्लेबाज पिच पर खेलने आएंगे उनको दो मिनट के भीतर ही गेंद का सामना करना पड़ेगा, अर्थात उनको ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, दो मिनट के भीतर ही तैयार हो जाना है। इसके बाद गेंद का सामना भी करना है, जो कि आपको पता होगा टी ट्वेंटी में यह समय निर्धारण रखा गया है नब्बे सेकेंड, अर्थात नब्बे सेकेंड के भीतर ही आपको तैयार होकर गेंद का सामना करना पड़ेगा। ये नियम कब से लागू होगा, तो एक अक्टूबर 2022 से यह नियम सबके ऊपर लागू हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। बांग्लादेश ने किसे हराकर सैफ महिला का चैंपियनशिप जीत लिया है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, नेपाल को इन्होंने हराया है और नेपाल को हराकर महिला सैफ का खिताब जीता हुआ। देखिए 19 सितंबर 2022 को काठमांडू के दशरथ रंगशाला स्टेडियम में यह मैच का आयोजन किया गया था, जिसमें पहला सैफ महिला चैंपियनशिप को बांग्लादेश ने किसको हराकर, तो नेपाल को हराकर जीत लिया है। बांग्लादेश ने फाइनल में मेजबान नेपाल को 3-1 से हराया। बांग्लादेश के कप्तान सबीना खातून ने 5 मैचों में 8 गोल किए। इसके साथ ही वे टूर्नामेंट पर शीर्ष स्कोर पर रही। यह टूर्नामेंट दोस्तों छठवां संस्करण था जो नेपाल के काठमांडू में 6 से 9 सितंबर तक आयोजित किया गया, जिसमें से आप ध्यान रखिएगा किसने जीत लिया है, तो बांग्लादेश ने जीत लिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बोला कि हाल ही में नॉर्थ चैनल को तैरकर पार करने वाले सबसे कम उम्र के कौन से भारतीय बन गए हैं? इसका सही ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, एल्विस अली। ये एल्विस अली हैं, ये सबसे कम उम्र के नॉर्थ चैनल को पार करने वाले बने हैं। देखिए असम के तैराक Elvis Ali Hazarika northern channel को तैरकर पार करने वाले प्रथम असमिया बने हैं तथा इस चैनल को पार करने वाले सबसे कम उम्र के ये क्या है, भारतीय बन गए हैं। दोस्तों नॉर्थ चैनल उत्तर पूर्वी आयरलैंड तथा दक्षिण पश्चिमी स्कॉटलैंड के बीच में स्थित एक जलडमरू मध्य है, उसके बीच इसका आयोजन किया गया था। यह आइल ऑफ मैन उत्तरी हिस्से से शुरू होकर पश्चिमी में अटलांटिक महासागर तक फैला हुआ है। दोस्तों विश्व अल्जाइमर दिवस प्रत्येक 21 सितंबर को मनाया जाता है। ये अल्जाइमर होता क्या है दोस्तों? यह अल्जाइमर एक रोग है जो एक दिमाग से संबंधित रोग है। इसमें होता क्या है कि व्यक्ति का याददाश्त क्षमता चला जाता है, उसको कुछ भी पीछे का याद नहीं होता है, उसकी याददाश्त स्मृति समाप्त हो जाती है, इसलिए इसको मानसिक रोग भी कहते हैं। दोस्तों यह रोग क्या करता है कि मस्तिष्क की कोशिकाओं को नष्ट कर देता है, जिसके कारण हमारे सोचने की, समझने की तथा याद करने की सभी क्षमताएं समाप्त हो जाती हैं, जिससे हमारा शरीर एक नॉर्मल तरीके से काम नहीं कर पाता है। दोस्तों विश्व अल्जाइमर दिवस 2022 का थीम रहा है नो डिमेंशिया नो अल्जाइमर। इसको ध्यान रखिएगा, नो डिमेंशिया नो अल्जाइमर इसका थीम रहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए इसरो ने किया हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण। इसरो ने हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण किया है 20 सितंबर 2022 को तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में स्थित इसरो है। ध्यान रखिए कहाँ स्थित है, तो तमिलनाडु के महेंद्रगिरी में स्थित इसरो है। इसने 30 के एन हाइब्रिड मोटर का सफल परीक्षण किया है। इसने किसके सहयोग से किया है? इसने एल पी एस सी, ये क्या है, तरल प्रणोदक प्रणाली केंद्र है, इसके समर्थन अर्थात इसके मदद से इस मोटर का सफल परीक्षण किया है। अगर इसमें ईंधन की बात करें कि इसमें किस ईंधन का प्रयोग किया गया है, तो इसमें ईंधन का प्रयोग किया गया है हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाइन अर्थात एच टी पीबी का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए इसने कहा कि अभी हाल ही में किस लोकप्रिय कॉमेडियन का निधन हुआ है। इसका ऑप्शन में भी राइट होगा राजू श्रीवास्तव। ये है राजू श्रीवास्तव, आपको पता होगा कि ये एक बहुत ही मशहूर कॉमेडियन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। देखिए दोस्तों लोकप्रिय कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का सितंबर 2022 में निधन हो गया। राजू श्रीवास्तव दोस्तों the great Indian laughter challenge तथा कॉमेडियन सर्कस तथा द कपिल शर्मा शो तथा शक्तिमान में ये प्रमुख रूप से कार्य कर चुके हैं। ये, ये प्रमुख रूप से इनके हिस्सा थे। इन्होंने बॉलीवुड में भी बहुत सारी फिल्मों में काम किया, जैसे मैंने प्यार किया, तेजा तथा बाजीगर में भी इन्होंने अभिनय किया तथा इन्होंने हाल ही में इंडियाज लाफ्टर चैंपियन में स्पेशल गेस्ट के रूप में भी कार्य किया था। तो दोस्तों ये थे प्रमुख राजू श्रीवास्तव से रिलेटेड प्रमुख जानकारियां। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बोला है कि सेकी ने 20 सितंबर को कौन सा स्थापना दिवस मनाया है। इसका ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, ग्यारहवां स्थापना दिवस मनाया है। Solar energy corporation of India limited अर्थात सेकी ने अपना ग्यारहवां स्थापना दिवस 20 सितंबर को आयोजित किया। दोस्तों सेकी एक नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की एक कंपनी है जिसे राष्ट्रीय मिशन के कार्यान्वयन के लिए स्थापित किया गया है। दोस्तों ये सौर ऊर्जा को समर्पित एकमात्र केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम है जिसे भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया है। और इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। इसके बाद नेक्स्ट लेते हैं, हाल ही में केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका ऑप्शन में भी राइट होगा स्केल ऐप। स्केल ऐप क्या है दोस्तों? ये केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान है जिन्होंने 20 सितंबर 2022 को स्केल ऐप लॉन्च किया। दोस्तों यह चमड़ा उद्योग से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण जानकारियां होंगी, जितने भी वैकेंसीज होंगी, जितने भी सीखने संबंधित जानकारियां होंगी, इस ऐप पर लोड किए गए हैं। प्रमुख जानकारियां यहां से मिल सकती है। दोस्तों इसे लेदर स्किल सेक्टर काउंसिल द्वारा विकसित किया गया है। ऐसे युवक जो लेदर के क्षेत्र में रुचि रखते हैं, कार्य करने का उनको अनुभव है, इस सेक्टर में उनको विशेष तौर पर मदद मिलने वाला है। इसके बाद नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों, आज हम लोग अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद अर्थात आईसीसी के बारे में जानेंगे। इसको हम लोग आईसीसी अर्थात अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद कहते हैं। इसे 1909 में ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड तथा दक्षिण अफ्रीका के प्रतिनिधियों द्वारा इंपीरियल क्रिकेट सम्मान के रूप में स्थापित किया गया था। इसको ध्यान रखिएगा। अगस्त 2022 तक 108 आईसीसी सदस्य बन चुके हैं, जिसमें 12 पूर्ण सदस्य और छियानवे सहयोगी सदस्य हैं। अगर इसके प्रथम भारतीय अध्यक्ष की बात करें तो इसके प्रथम भारतीय अध्यक्ष रह चुके हैं एन श्रीनिवासन। इसके मुख्यालय की बात करें, इसका मुख्यालय है दुबई अर्थात यूएई में तथा इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्केल तथा इसके सीईओ हैं जोफ एलार्डिस। तो, तो दोस्तों हम आशा करेंगे कि आज जो भी Current Affairs आपको समझाने का, बताने का कोशिश किया है, आपको अच्छे प्रकार से समझ में आया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे कल के नई रोचक घटनाओं के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।